उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जनपद में हंडिया तहसील क्षेत्र के गुलचपा में दिन दहाड़े दबंगों का आतंक देखने को मिला। पीड़ित किसान राजकुमार का आरोप है कि उसकी भूमधरी जमीन पर भूमाफियाओं ने जबरन टीन सेट रखकर कब्जा जमा लिया है। सूत्रों के मुताबिक जब पीड़ित की पत्नी सुषमा देवी ने विरोध किया तो भूमाफियाओं ने जबरन मारपीट की घटना को अंजाम दिया और जान से मारने की धमकी भी दी। राजकुमार ने मामले की लिखित शिकायत फूलपुर पुलिस से किया, लेकिन फूलपुर पुलिस ने कार्रवाई नहीं किया। पीड़ित राजकुमार ने फूलपुर पुलिस पर तहरीर बदलने का भी आरोप लगाया है। उल्टा पीड़ित को ही पुलिस ने थाने पर बैठा लिया और एक सौ इक्यावन में चालान भी कर दिया। सूत्रों की माने तो भूमाफियाओं ने किसान के पुश्तैनी मकान में आग लगा दी। पीड़ित किसान ने उक्त मामले की लिखित शिकायत डीसीपी गंगानगर से किया है। वहीं फूलपुर इंस्पेक्टर दीनदयाल का कहना है कि उक्त मामला जमीन से जुड़ा हुआ है। मामले की जांच कराकर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
हम धरी ज़मीन में राजेंद्र डॉक्टर, अनिल कुमार, नीरज कुमार, सूरजवली, सुरेंद्र कुमार, अजय कुमार, राकेश कुमार, सब कोई कब्जा कर लिए। कब्जा कर रहे थे, हमने रोकने गए तो हमको गिरा कर घसीट घसीट के मारा गया। और हमारे पति के दिन भर थाने में बंद कर दिया गया। हमने टहले कहन ऐसे कागज़ लेके टहलो, कोई नहीं सुनवाई होगी तुम्हारी।
तो आपने आपकी ज़मीन पर कब्जा कर रहे थे तो आपने बीच बचाव किया वहाँ पे रोकने गए तो आपको मारा पीटा गया तो आप पुलिस कंप्लेन की?
हमको खूब घसीट के मारा गया। हाँ गए थे थाने में, वही तो बोल रहे हैं, हमारे आदमी के बंद कर दिया गया। हमको कहें दिन भर टहलो, कोई नहीं सुनवाई होगी।
अच्छा कौन सा थाना है?
फूलपुर थाना है, तहसील हंडिया है, कोई नहीं।
अच्छा कोई कार अच्छा कोई कार्रवाई नहीं हुई? तो आपको दिन भर थाने बैठाया रहा
हाँ दिन भर बंद किया गया, कोई कार्रवाई नहीं किया।
और कोई कार्रवाई नहीं हुई? क्या चाहती हैं आप?
हम चाहते हैं जैसे बनाए हैं वैसे उसको गिराना, गिराने के ऑर्डर किया जाए और हमको जैसे मारे हैं कड़ी से कड़ी इनको कार्रवाई सजा की जाए।
योगी सरकार 2024 के माघ मेले को 2025 के महाकुंभ की रिहर्सल के तौर पर पेश कर रही है।
सुषमा देवी, गुलचपा के।
धरी कब्जा कर रहे हैं। सुबह सात बजे के काम लगाकर लेबर मिस्त्री बुलाकर पचासों लोग कहीं लेकर ज़बरदस्ती पावा वावा बनाकर टीन सेट रख लिया।
प्रयागराज मेला विकास प्राधिकरण ने माघ मेले को लेकर व्यापक तौर पर तैयारी की है। माघ मेले में श्रद्धालुओं की सुविधाओं का पूरा ख्याल रखा गया है।
जब हम सौ नंबर एक सौ बारह फ़ोन किया तो उन लोगों को पकड़ा।
सुरक्षा को लेकर भी चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। स्नान घाटों से लेकर पूरे मेला क्षेत्र में चप्पे चप्पे पर नजर रखी जा रही है।
पकड़ने के बाद एक किलोमीटर दूर ले जाकर उतार दिया गया। सौदेबाजी करिए।
मेला क्षेत्र की ड्रोन और सीसीटीवी कैमरों की निगरानी में हो रही है।
सौदेबाजी करके हम मोटरसाइकिल तैयार थे, कहने हमारे गाड़ी में बैठो।
मेले में पुलिस, पीएसी के साथ पैरामिलिट्री एवं एसटीएस और एसटीएफ की टीमें भी तैनात की गई हैं।
जब उनके गाड़ी में बैठे तो हमको वहाँ उन लोगों को उतार के भेज दिया, जाओ टीन सेट रख लीजिए।
वहीं स्नान घाटों पर जल पुलिस भी लगाई गई है।
और हमको उठाकर शाम पाँच बजे तक बंद कर दिया। बंद करने के बाद सात बजे की घटना है नौ तारीख के। उसके भियान भी बारह बजे जो है राजेंद्र डॉक्टर ने पूरे खेत में आग लगाया, घास कूड़ा फूका। उसके बाद मेरे छत पर पीछे से कंडी की आग फेंक दिया। पूरा पुआल, लकड़ी, कपड़ा सब जल गया। और पुलिस वालों ने शिकायत करने में कहा, तुम चाहे जहाँ तक जाओ, कोई सुनाई नहीं होगी, तुम्हारा कोई सुनने वाला नहीं है।
कौन कहा?
वो जो है पुलिस वाले थाने गए हैं।
अच्छा तो तो आपकी शिकायत दर्ज हुई या नहीं?
हमारे नहीं शिकायत नहीं दर्ज हुई।
अच्छा मारपीट हुआ आपकी पत्नी के साथ?
हाँ। पत्नी के घसीट घसीट के मारा, हमें भी मारा बड़े
हाँ और उसका भी मुकदमा नहीं दर्ज हुआ और जो ज़मीन जबरन कब्जा कर रहे हैं ये भी नहीं मुकदमा दर्ज हुआ।
नहीं, कोई मुकदमा नहीं दर्ज किए गए।
किस किस अधिकारी के पास आप गए थे?
पहले तो फूलपुर गए, फूलपुर से फिर हम लोग जब जमानत फिर बंद कर दिए, शाम की जमानत करा के आए तो रात हो गई।
हम्म हम्म
बिहान भी फिर थाना दिवस था, ही हुआ चलो थाना दिवस पर अप्लीकेशन दिया जाए, शनिवार था। उसके बाद थाना दिवस में जैसे पहुँचे, मोटरसाइकिल खड़ी की है, उसे घर से सोचना गई तुम्हारे घर में आग लगा दिया गया। छोटा बच्चा था, उसको तड़े कि अकेला है, दुकान देख रहा है, पीछे से जाकर आग फेंक दिए।
हम्म।
तो सोचना मिला तो हम लोग तीन लोग गए थे घर से, तुरंत भाग कर घर से चले आए। पचासों लोग हमारे मकान पर चढ़े हुए थे, आग बुझा रहे थे।
अच्छा तो आप क्या चाहते हैं?
जब हमने कहा चल रहे हैं फिर अप्लीकेशन देंगे, तो उन्होंने कहा अप्लीकेशन दोगे आग लगा दिया, अब जान मारेंगे, कुछ कर नहीं पाओगे। यही सब सारी समस्याएँ हैं। और पुलिस वालों ने कहा दोबारा फिर आओगे कोई शिकायत लेकर तो नैनी जेल भेज देंगे।
अच्छा ये कौन कहा?
पुलिस वालों ने कहा।
फूलपुर पुलिस।
हाँ, फूलपुर पुलिस ने कहा कि अब दोबारा आओगे छः महीने के पहले झगड़ा नहीं करना, चाहे जो हो जाए, चाहे हमारी जान मार दी जाए। छः महीने तक उन्होंने धमकी दिया कि छः महीने के अंदर आओगे तो जेल भेज देंगे।
अच्छा कौन ये कौन कहा है?
अब सर नाम हम नहीं जान पाए।
नहीं इंस्पेक्टर साहब हैं दरोगा जी कौन?
नए पुलिस वाले थे और जहाँ जमानत कराने गए वो भी वहाँ एक दीवान जी थे, वो भी कहा कि पंद्रह दिन और छः महीने के अंदर आओगे तो तुरंत भेज देंगे, नहीं नहीं कोई जमानत आपकी नहीं होगी।
हम्म हम्म।
अब हमारी जान मारी जाए, संपत्ति लूटी जाए तो हम शिकायत करने ही जाए ना।